हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही खास है। कई लोगों के मन में एक डाउट है, एक डर है minoxidil को लेकर कि minoxidil छोड़ने के बाद जो नए बाल आते हैं वो तो झड़ते ही झड़ते हैं, इसके अलावा minoxidil से पहले जो बाल थे वो भी झड़ जाते हैं। Minoxidil छोड़ने के बाद बाल दुगनी तेज़ी से झड़ने लगते हैं और हालात पहले से और बदतर हो जाता है। अब क्या सच है क्या गलत है, टोटली पॉइंट बाय पॉइंट जानेंगे, एकदम डिटेल में डिस्कस करेंगे। I am sure कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो के बाद, तो जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। हेलो, मेरा नाम है मृणाल विश्वास, स्वागत है आप सभी का genuine tips पर। तो चलिए शुरू करते हैं। मान के चलिए आपके बहुत बाल झड़ रहे हैं और एट प्रेजेंट जुलाई 2021 तक आपके 30% बाल झड़ जाते हैं, सिर्फ 70% बाल बचते हैं। फिर भी आप कोई ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं एंड अगले 10 महीने तक यानी कि मई 2022 तक आपके 30% बाल और झड़ जाते हैं, सिर्फ 40% बाल बचते हैं, 70% से 40% बाल बचते हैं। मई 2022 के बाद फिर भी आप कोई ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं और अगले 3 महीने में यानी कि अगस्त 2022 तक आपके 10% और Hair Fall हो जाता है, यानी कि 40% से आपके 30% हेयर रह जाता है। और इसके बाद भी आप कोई ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं तो धीरे धीरे करके आपके दिसंबर 2022 तक सब बाल झड़ जाते हैं। यहाँ पर आप टोटली गंजा हो जाते हैं, यानी कि जो डेडलाइन है दिसंबर 2022 तक आप टोटली गंजा हो जाते हैं। अब दूसरा सिनेरियो देखते हैं। मान के चले आपके एट प्रेजेंट बाल झड़ रहे थे, 2021 जुलाई तक आपके 30% बाल झड़ गए, सिर्फ 70% बाल बचे हैं। अब आप minoxidil लगाना स्टार्ट करते हैं और अगले 10 महीने के अंदर आपके बाल जो है यानी कि मई 2022 तक 20% बाल ग्रो हो जाते हैं, 70 से 90% हो जाता है। यानी कि विदाउट minoxidil 2022 मई तक आपके कहाँ 40% हेयर है और वहीं minoxidil की वजह से 40% की जगह 70% से 90% तक हो जाता है। अब आप बहुत खुश हैं, सेटिस्फाइड भी है और आप सोचते कि 90% बहुत है और आप minoxidil छोड़ने का सोचते हैं, minoxidil छोड़ देते हैं। Minoxidil छोड़ने के बाद यानी कि आप मई 2022 को minoxidil छोड़ते हैं एंड और अगले 3 महीने में आपके बाल तेज़ी से झड़ने लगते हैं, यानी कि अगस्त 2022 तक आपके 30% बाल झड़ जाते हैं, यानी कि 90% से 60% तक आपका हेयर रह जाता है। अब यहीं पर आता है ट्विस्ट, यहीं पर ही है जहाँ पर लोग आपको कंफ्यूज करते हैं, गुमराह करते हैं। क्या वो आपको बोलेंगे आपके minoxidil लगाने से पहले आपके 70% तक हेयर थे, आपके नए बाल आए भी, यानी कि 20% बाल आए, अब आपने छोड़ दिया है तो आपके वो 20% बाल जो आए तो वो तो झड़े ही झड़े, इसके अलावा 70% तक जो बाल था उससे भी कम हो गए, यानी कि 60% तक आ गए, यानी कि पहले के जो बाल थे वो भी झड़ गए, लाइक 10% बाल और झड़ गए, राइट। इस वजह से आपको गुमराह करते हैं। अब हकीकत क्या है, बिना minoxidil के अगस्त 2022 तक आपका Hair Fall कितना होता, 30% तक आपके बाल बचते हैं। उसके बदले minoxidil छोड़ने के बाद आपके बाल कितने बचे? 60% बचे। तो 30% हेयर ज़्यादा है कि 60% हेयर ज़्यादा है? ऑब्वियसली 60% ज़्यादा है, राइट। लेकिन लोग आपको क्या कंफ्यूज करते हैं कि minoxidil छोड़ने के बाद पहले के बाल भी झड़ते हैं। कितना झड़ा? 10%। तो minoxidil अगर नहीं लगाते हैं तो पहले के बाल नहीं झड़ रहे थे क्या? वो भी तो झड़ रहे थे ना। 70% से आप 30% पे आ गए ना। आप ये सोचिए, एक साल तक आपको खुशी मिली, राइट। अब बात यह है कि अगर आप minoxidil यूज़ नहीं करते तो डेडलाइन क्या है? हेयर का एक डेडलाइन है कि दिसंबर 2022 तक यहाँ तक खाली होना है। तो आप अगर minoxidil छोड़ रहे हैं तो 2022 जो दिसंबर तक आपका यहाँ पर भी खाली होगा। अब आपको क्यों लगता है कि बाल तेज़ी से झड़ रहे हैं? उसके पीछे भी लॉजिक है। बिना minoxidil के आपके बाल स्लोली स्लोली करके 1.5 साल यानी कि जुलाई 2021 से दिसंबर 2022 तक 70 से 10% तक आ गया, यहाँ पर खाली हो गया, तो उसमें काफ़ी टाइम लगा। लेकिन आप minoxidil यूज़ कर रहे थे इसलिए आपके बाल जुलाई तक 90% था, तो 90% से डायरेक्ट दिसंबर तक ज़ीरो में जाने में तो ऐसा तो लगेगा कि बाल तेज़ी से झड़ रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में क्या है कि डेडलाइन जो है वहाँ तक हेयर को पहुँचना था तो वो फाइनल रिजल्ट तक वो पहुँच रहा है, तो इसीलिए हमें लगता है कि वो तेज़ी से झड़ रहे हैं। अदरवाइज अगर आप minoxidil कंटिन्यू करते हैं तो आपके बाल नहीं झड़ते हैं। जहाँ पर अगस्त में आपके 30% बाल बचते हैं उसकी जगह 60% बाल बच रहे हैं आपके। तो कौन सा बेटर है? I hope यहाँ पर आपके सारे डाउट क्लियर हो गए। जो मिथ है, जो अफवाह है, वो सब भांडा फूट गया, वो सब क्लियर हो गया। अब बात करते हैं, एक मन में आपके सवाल ज़रूर है कि क्या minoxidil लाइफ टाइम तक यूज़ करना पड़ेगा, क्या इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स है? तो एक चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, minoxidil का काम क्या है? Minoxidil का काम ये है कि यहाँ पर ब्लड फ्लो बढ़ाना, जिस वजह से ब्लड के ज़रिए हेयर को न्यूट्रिशंस मिलता है, हेयर को खाना मिल रहा है, राइट। अब कैसे भी करके हो, आप अगर यहाँ पर ब्लड फ्लो करते हैं तो हेयर को न्यूट्रिशंस मिलेंगे, हेयर को खाना मिलेगा और हेयर्स आपके नहीं झड़ेंगे, चाहे आप minoxidil यूज़ करते हैं या नहीं करते हैं। अगर आप कुछ भी यूज़ नहीं करते हैं तो minoxidil आपको लाइफ टाइम तक यूज़ करना पड़ेगा, ताकि यहाँ पर ब्लड फ्लो हो, ताकि हेयर को खाना मिले। सिंपल सा लॉजिक है, ब्लड का काम है शरीर के हर हिस्से में न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन पहुँचाना। तो हेयर को जैसे जैसे आपको जीने के लिए खाना चाहिए, सिमिलरली हेयर को भी खाना चाहिए, न्यूट्रिशन चाहिए। अब ऐसा तो नहीं कि आप जैसे मान के चलो 25-30 साल के हैं तो आप बोलोगे 25-30 साल तक मैंने खाना खाया, खूब खाना खाया, डेली खाया, अब मैं खाना नहीं खाऊंगा, तो क्या आप ज़िंदा रहेंगे 60 साल तक या अगले एक साल क्या अगले 10 दिन तक भी ज़िंदा नहीं रहेंगे? सिमिलरली भले आप 3 साल लगा रहे हैं, 4 साल लगा रहे हैं minoxidil, उसके बाद अगर आप छोड़ देते हैं और कुछ भी नहीं करते हेयर के लिए, तो हेयर को न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन नहीं मिलेगा और बाल झड़ने लगेंगे। तो ऑल्टरनेट उपाय क्या है? देखिए, मैंने भी minoxidil लगाया है और छोड़ दिया है। Minoxidil छोड़ने के बाद मैं बालायम से ब्लड सर्कुलेशन कर रहा हूँ, कभी कभार डर्मा रोलर यूज़ करता हूँ, हेड स्टैंड योगा करता हूँ। कैसे भी हो आपको भी ब्लड सर्कुलेशन मेंटेन रखना है अगर minoxidil यूज़ नहीं करना है तो।
चलो मान के चलते हैं कि मेरे बाल नहीं आए उसके बाद, लेकिन जो लोग मुझे लास्ट 2 साल से देख रहे हैं, आपको भी पता है यहाँ पर कितना खाली था। तो 2 साल में अगर मैं minoxidil छोड़ देता, 3 साल हो गए minoxidil छोड़ देता जैसे कि सब बोलते हैं, तो टोटली अब तक 3 साल में, मैं तो 1.5 साल का आपको जैसे बता रहा था कि जुलाई से लेकर दिसंबर तक खाली हो रहा है, तो उस हिसाब से मेरा तो 1.5 साल में खाली हो जाता है। अब तक खाली क्यों नहीं हुआ? अब आप बोलोगे कि मेरा जेनेटिक नहीं था। अगर जेनेटिक नहीं था तो इस सर्कल में खाली क्यों था? इधर इधर यहाँ तक तो खाली था, यहाँ यहाँ के बाल थे, राइट। तो उस कंडीशन के हिसाब से अब तक तो और Hair Fall होना चाहिए था। मैं तो दूसरों का एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूँ, खुद का एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो बाल कैसे मेंटेन्ड है, और ऐसा भी नहीं कि मैंने ट्रांसप्लांट किया, मैं रेगुलर वीडियो बनाता हूँ, राइट। आप लोग मुझे रेगुलर देख रहे हैं, धीरे धीरे करके ग्रो हो रहा है, तो कहाँ पर चांसेस है? तो ये सारे पॉइंट्स है जहाँ पर आप क्लियरली समझ सकते हैं कि लोग किस तरीके से अफवाह फैला रहे हैं, किस तरीके से गुमराह कर रहे हैं। अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। बीपी पेशेंट को यूज़ नहीं करना चाहिए और जो ब्रेस्ट फीडिंग और प्रेग्नेंट वुमेन है उनको minoxidil यूज़ नहीं करना चाहिए। इसके अलावा माइनर साइड इफ़ेक्ट्स है, क्योंकि ये USFDA approved है। माइनर साइड इफ़ेक्ट जैसे कि खुजली होना या फिर ड्राइनेस, डैंड्रफ, रेडनेस, ये सब हो सकता है, लेकिन हर किसी को नहीं, ये हो सकते हैं, ऐसा बताया गया है। अब यार हेयर के लिए इतना तो आप सह सकते हो, राइट। क्योंकि इसके बिना आप सोचिए, कई लोगों के मैसेजेस आते हैं कि यार Hair Fall हो रहा है, कुछ बताइए, otherwise मैं डिप्रेशन में जा रहा हूँ, टेंशन में हूँ। कुछ लोग बोलते हैं सुसाइड करने का मन करता है। उसके बदले आपको क्या मिल रहा है? आपको खुशी मिल रही है, आप मन से खुश हैं, सेटिस्फाइड हैं, राइट। ये ज़रूरी है या फिर आप डिप्रेशन को चूज़ करेंगे? क्या चूज़ करना चाहते हैं आप खुद सोचिए। यार सिगरेट में भी लिखा रहता है कैंसर कारक है, इससे कैंसर होता है, फिर भी तो लोग स्मोकिंग कर रहे हैं। बड़े बड़े उसमें बैनर में लिखा हुआ है, अक्षरों में लिखा हुआ है, क्लियरली लिखा हुआ रहता है smoking is injurious to health. आप उसको पालन करते हैं क्या? Alcohol is injurious for health, और उसमें लिखा रहता है कि इससे लीवर डैमेज होता है। लीवर डैमेज यानी कि डाइजेशन नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, and then obviously hair fall होगा। तो आप उसको पालन करते हैं? वो सब में आप कमी नहीं ढूंढ रहे हो, और जहाँ से आपको खुशी मिल रही है, आप डिप्रेशन से बच रहे हो, वहाँ पर आप कमी ढूंढ रहे हो, तो यहाँ तो ये आपकी गलती है। इतना माइनर चीज़ को आप नेग्लेक्ट कर सकते हो, आप ये खुशी को देखिए और इसमें कोई ज़्यादा मेजर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। अब एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो लोग आपको गुमराह कर रहे हैं कि भाई छोड़ने के बाद बाल दुगनी तेज़ी से झड़ेंगे या फिर बदतर कंडीशन हो जाएगा, आप उनको ये वीडियो फॉरवर्ड कीजिए, उनको ये चीज़ समझाइए, बताइए उनको कि हकीकत क्या है। फिर भी अगर ना माने तो ये उनका फॉल्ट है, मेरा तो नहीं। मुझे तो रिजल्ट मिल रहा है और मैं बहुत खुश हूँ, और वो बाकी जो लोग यूज़ कर रहे हैं वो बहुत खुश हैं। ये उनकी गलती है, उनको रिजल्ट नहीं मिलेगा, लेकिन आप तो खुश रहोगे, राइट। I hope video बहुत ही क्लियर है, हेल्पफुल है। ऐसे ही genuine tips के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर सही लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, वरना आप डिसलाइक कर सकते हैं। कुछ भी अगर आपके मन में डाउट हो तो आप मुझे यहाँ पर कमेंट कीजिए, या फिर आप मुझे पर्सनली कमेंट करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर मैसेजेस कर सकते हैं, मैं वहाँ पर भी रिप्लाई देता हूँ। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए genuine tips के साथ। धन्यवाद।